नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।
दोस्तों आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ kele ki poori और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है कि आप इसे रोज़ बनाकर खाओगे और बहुत ही कम समय में भी बनकर रेडी हो जाती है। तो जब भी आप इसको बनाना चाहिए आप इसे ज़रूर बनाना और ये आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो दोस्तों जब भी हमारे घर में केला आता है तो बहुत सारे केले होते हैं जिसमें जो इस तरीके से गल जाते हैं, जिसको कोई कोई भी खाना पसंद नहीं करता है। तो हम उसकी अगर इस तरीके से पूड़ियाँ बना देंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी और हमारा जो केला है वो भी यूज़ में आ जाएगा। तो हम इसको छील लेते हैं सबसे पहले केले को, उसके बाद में इसको हम बारीक टुकड़ों में कट कर देंगे। तो इस तरीके से आप कट कर दीजिए, मैश कर दीजिए या फिर आप मिक्सी में भी पीस सकते हो। तो ये हो चुका है और अब हम ले लेंगे एक बड़ा बर्तन, उसमें मैं डाल दूंगी एक बड़ी कटोरी से गेहूं का आटा। इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा ये दही, एकदम दो छोटे चम्मच के करीब में दही है, थोड़ा सा ही दही डालना। और इसके बाद में मैं डाल दूँगी दो से तीन बड़े चम्मच सूजी, जिससे हमारी पूड़ियाँ एकदम कुरकुरी बनेंगी। और इसी के साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी मिर्ची और हरी धनिया, जिसको मैंने बारीकी से कट कर लिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्ची स्किप कर सकते हो। एक छोटा चम्मच मैंने घी डाल दिया है ताकि हमारी पूरियाँ एकदम बढ़िया सॉफ्ट बने। और इसके बाद में हम ये मैश किया हुआ केला डाल देंगे और थोड़ा सा जीरा मैं डाल रही हूँ, आप चाहो तो अजवाइन भी डाल सकते हो। नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे। इसी के साथ थोड़ा सा हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे गरम मसाला डाल दे रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले को कम या ज़्यादा भी कर सकते हो, जो भी आपको पसंद हो ऐड कर सकते हो। तो अब हम इसको अच्छे से टाइट डो लगा करके हमको तैयार करना है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप थोड़ा पानी ऐड कर लेना, मैंने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है और उसी में हमारा डो लगकर तैयार हो गया। ये टाइट डो है, हम इसे ढक करके दस मिनट के लिए रख देंगे। और दस मिनट बाद हम आटे को थोड़ा सा मसल लिया है मैंने और अब हम इसकी लोइयाँ बना लेंगे। तो पूड़ी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर चॉइस के अकॉर्डिंग थोड़ी सी छोटी या बड़ी बना सकते हो। तो मैंने कुछ लोइयाँ बना ली हैं। तो हम एक लोई लेंगे और इसको हल्का सा चिपटा करेंगे और फिर सूखे आटे में लपेट कर और इसको हम बेल लेंगे।
तो जैसे हम नॉर्मल पूड़ियाँ बेलते हैं ना, वैसे ही बेलना है। और ये पूड़ी अगर आप बनाओगे तो आपको तो पसंद आएगी, आपके बच्चे भी बहुत ही ज़्यादा चाव से खाएंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। तो ये पूड़ियाँ मैंने कुछ बेल ली हैं, अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो उसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें पूड़ियाँ डालेंगे और पूड़ी को हमें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। और तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया, उसके बाद मैंने पूड़ी को डाला है और आप देख सकते हो एकदम अच्छे से हमारी पूड़ियाँ फ्राई होकर के रेडी हो गई हैं। तो इसी तरीके से मैं सभी पूड़ियों को बना करके और तैयार कर लूँगी। बहुत ही इजी प्रोसेस होता है और ये बहुत ही ज़्यादा चटपटी पूड़ियाँ होती हैं। आप चाहो तो इसका पराठा या फिर रोटी भी बना सकते हो अगर आपको तेल खाना कम पसंद हो तो। तो लीजिए, तैयार है हमारी बहुत ही क्रिस्पी करारी पूड़ियाँ। आप इसे अपनी पसंद की किसी भी सब्ज़ी के साथ खाइए, आपको बहुत पसंद आएगी। और आप इसे बनाना अपने घर पे और अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करना।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो? अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में किसी नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, bye bye.